क्या आप Online Selling का बिज़नेस स्टार्ट करना चाहते हैं? एंड अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं ऑनलाइन प्रोडक्ट सेल करने का बिज़नेस, तो आपके मन में डेफिनेटली ये doubt होगा कि किस टाइप का हम packing material यूज़ करें, किस टाइप का हम packing material ख़रीदें, कौन-कौन सी मार्केट प्लेसेस पे हमें packing material लेना ज़रूरी है उनकी ब्रांडिंग का, एंड किस में हमारी प्लेन पैकेजिंग जो है वो काम आ जाएगी, एंड किस किस कंपनी में टेप से भी उनकी ब्रांडिंग की जो टेप होती है उससे भी काम चल जाएगा। इनिशियली आप भी नहीं चाहते होंगे कि अगर आप नया बिज़नेस स्टार्ट कर रहे हैं तो आप किसी कंपनी की पर्टिकुलर ब्रांडेड packing material में आप अपना इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि आपके मन में ये पक्का डेफिनेटली doubt होगा कि अगर उस कंपनी में मैं सेल नहीं कर पाया तो वो 100, 200, 500 जो भी बंडल आप packing material का मंगवाएंगे वो कहीं वेस्ट तो नहीं हो जाएगा। तो आपके मन में डेफिनेटली ये doubt होगा। बट इस video में मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर लूँगा। एंड तक आपको ये video देखनी है क्योंकि इसमें मैं बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाला हूँ, जो कि आप अगर आप नया सेल, नए नए सेलर बने हैं तो आपके लिए बहुत डेफिनेटली बहुत ज़रूरी है ये video देखना। तो गाइज़ मेरा नाम शिवम है एंड आप सब देख रहे हैं eCommerce Guide India। यहाँ पर आपको ई कॉमर्स से रिलेटेड सारी गाइडेंस मिलती रहेगी। तो अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलना एंड बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर देना। सो चलिए अपनी video को हम स्टार्ट करते हैं। तो हम अपने packing material को दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। पहला तो ये हो गया कि एक प्लास्टिक का packing material आपको मिलता है एंड दूसरे टाइप का हो गया हमारा कार्डबोर्ड वाला मटेरियल, जिसे हम कोरुगेटेड बॉक्स बोलते हैं या फिर कार्टून भी बोलते हैं। तो इन दोनों के बारे में हम बात करेंगे एंड ये भी एक काइंड ऑफ packing material ही आता है, इसके बारे में भी बात करते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसको। तो ये packing material होता है, इसमें अगर आपका डेलिकेट डेलिकेटेड आइटम नहीं है, ज़्यादा डेलिकेट नहीं है, तो आप इस packing material में भी अपना प्रोडक्ट डाल सकते हैं। एंड यहाँ पर ये जैकेट होती है, ये पॉकेट होती है एंड इस पॉकेट में अपना शिपिंग लेबल डालना है एंड इसको यहाँ से सील कर देना है, ठीक है। तो ये मैंने तीन साइज़ के लिए थे इनिशियली। तो सबसे क्योंकि मुझे पता था कि मैं Amazon पे, Flipkart पे एंड ShopClues पे बिना उनकी ब्रांडिंग packing material के मैं बेच सकता हूँ, सिर्फ उनकी टेप्स यूज़ करके, राइट। तो मैंने सबसे पहले ये वाइट वाले लिए। तो ये वाला जो साइज़ है वो है एट बाई ट्वेल्व का, क्योंकि मेरे पास जो प्रोडक्ट हैं वो छोटे भी हैं, बड़े भी हैं और थोड़े और ज़्यादा बड़े साइज़ के भी हैं। तो ये डिपेंड करता है आपके पास किस टाइप के, किस साइज़ के प्रोडक्ट्स हैं एंड वो डेलीकेट है या नहीं है। तो मैंने ये एट बाई ट्वेल्व का एक लिया था जो कि प्लेन पैकेजिंग है एंड इससे बड़ी मैंने ली थी ट्वेल्व बाई सिक्सटीन की, क्योंकि मेरे पास कुछ इससे बड़े प्रोडक्ट्स भी थे काफ़ी, तो मेरे को ये भी बहुत यूज़फुल होती है। एंड इससे भी बड़ा मैंने ले लिया था सिक्सटीन बाई ट्वेंटी का। इन सब के मैंने हंड्रेड हंड्रेड के पैक लिए थे इनिशियली, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि मैं ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर दूँ स्टार्टिंग में। तो ये जो मैंने लिया था ये सिक्सटीन बाई ट्वेंटी का है, क्योंकि कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे हैं मेरे पास जो कि बहुत ज़्यादा बड़े हैं एंड वो इस इस साइज़ में ईजिली आ सकते हैं।
तो मैंने ये तीन लिए थे। एंड स्नैपडील पे क्या होता है कि स्नैपडील पे उनका packing material uh, जो है वो उनका ख़रीदना ज़रूरी होता है, उसके बिना आप नहीं सेल कर सकते हो, वरना आपको पेनल्टी और चार्जेस देने पड़ेंगे जो स्नैपडील आपसे चार्ज कर सकता है, तो आप लॉस में जा सकते हैं। तो इट्स बेटर कि आप उनके packing material में इन्वेस्ट करें। तो मैंने ये वाला packing material लिया था, ये मेरे ख्याल से साइज़ होगा फोर्टीन बाय एटीन का मेरे हिसाब से। एंड ये मेरे को काफ़ी यूज़फुल हुआ है स्नैपडील पे जो भी मेरे पास सेल हुई है वो उसमें। तो मैंने ये लिया था एंड बाकी मैंने सारी प्लेन पैकेजिंग यूज़ की थी, राइट। अब आ जाते हैं हम इस कार्डबोर्ड वाले पे। तो इस टाइप के कुछ कोरुगेटेड बॉक्सेस आते हैं। अगर आपको पता है कि आपका आइटम डेलिकेटेड है, बहुत डेलिकेट है एंड उसका साइज़ भी ज़्यादा मैटर नहीं है, मतलब मैटर नहीं करता कि छोटा है साइज़ या बड़ा है, मतलब बहुत सारे साइज़ेस के हैं आपके पास, ऐसा अगर नहीं है केस तो आप कुछ दो तीन डिफरेंट साइज़ेस के आप ऐसे बॉक्स मंगवा सकते हो। पचास का, बीस का, सौ का पैक आता है, आराम से इजीली मार्केट में मिल जाता है। तो उसमें क्या होता है कि अगर आपका कोई प्रोडक्ट है, जैसे ये आपका प्रोडक्ट है, तो आपका इस बॉक्स में ऐसे आ जाएगा एंड ये इस टाइप से क्लोज हो जाता है, तो वो प्रॉपर एक बॉक्स टाइप का शेप में बना हुआ आता है। तो वो आप ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हो या फिर आप लोकल मार्केट से भी परचेज़ कर सकते हो। एंड इस टाइप का एक रोल आता है, ये मैंने बहुत ही छोटा सा सैंपल लिया है, ये इसे कॉरुगेटेड रोल बोलते हैं बेसिकली। तो अगर आपके पास, आपको नहीं पता कि कौन कौन से साइज़ के, मतलब डिफरेंट साइज़ के आपके पास प्रोडक्ट्स हैं, आप नहीं मंगवा सकते किसी पर्टिकुलर किसी भी मतलब कॉरुगेटेड बॉक्स किसी भी प्रोडक्ट के लिए किसी भी साइज़ का, तो आप इसमें भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये रोल आता है, ऑल्दो इतना मोटा नहीं होता ये, बट ये थोड़ा सा पतला होता है बट इफेक्टिव होता है, ये आपके प्रोडक्ट को कहीं कुछ हद तक सेव कर लेगा, राइट। तो इसमें क्या है, आपको इसका रोल आता है वन मीटर बाय फिफ्टी मीटर, जैसे मैं आपको अगला एयर बबल रैप भी दिखाने वाला हूँ, तो उस टाइप का रोल आता है। इसमें अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो ये भी एक यूज़फुल चीज़ है, राइट। तो अगला हम आ जाते हैं एयर बबल रैप में। तो मैंने ये रोल लिया था ऑनलाइन अमेज़ोन पे एंड ये मुझे पड़ा था करीब चार सौ रुपये के आसपास का। तो ये वन, जैसे कि आप देख रहे हैं, ये वन मीटर बाय फिफ्टी मीटर का रोल है। अभी ये मुश्किल से ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मीटर रह गए, वरना ये बहुत मोटा आया था इसका रैप। तो इसका रोल बहुत मोटा आया था एंड ये भी बहुत यूज़फुल चीज़ है। ऑल्दो मुझे इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं लगी है, बट मैं स्टिल इसका लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, अगर आपको परचेज़ करना तो आप वहाँ से कर सकते हैं, राइट। तो इसी टाइप का जो मैंने बताया आपको कोरुगेटेड रोल भी आता है, इतना ही बड़ा आता है और इससे छोटे साइजेस के भी आते हैं, तो आप वो भी परचेज़ कर सकते हो। तो इनिशियली आप इन सब packing material को ऑनलाइन भी ले सकते हो अगर आप ज़्यादा नहीं लेना चाहते हैं, packing material में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते स्टार्टिंग में। एंड अगर आपको लोकल मार्केट से लेना है तो वो भी वहाँ से भी ले सकते हो, बट प्रॉब्लम ये होती है वो देते हैं केजीज़ में। अब केजीज़ में प्रॉब्लम ये होती है कि वो चाहते हैं कि आपका कम से कम ऑर्डर पाँच किलो, सात किलो, दस किलो ऐसे हो। तो उसमें क्या होता है इशू कि आपका छोटा सा ऑर्डर होता है स्टार्टिंग में, एक डेढ़ किलो से ऊपर नहीं बन पाता, तो आपको वो मे बी आपको सेल ना करे। तो इट्स बेटर कि अगर आप फर्स्ट टाइम मंगवा रहे हो तो आप ऑनलाइन ही मंगवाना। एंड अगला हम बात करते हैं प्रोडक्ट की, जो है टेपिंग, राइट। तो टेपिंग में सबसे पहले तो मैंने एक packing की टेप मंगवाई है जो कि प्लेन पैकेजिंग, प्लेन टेप है, राइट। इसमें कोई भी ब्रांडिंग नहीं है किसी भी कंपनी की, तो ये बहुत ही यूज़फुल होती है। इसके बिना तो आप सेल कर ही नहीं सकते हो। एंड ये डिस्पेंसर होता है, टेप डिस्पेंसर, ये भी बहुत यूज़फुल टूल है। अगर आप बहुत ज़्यादा पैकेजिंग करते हो तो ना आप बार बार सीजर्स यूज़ कर सकते हो, ना दांत से तोड़ सकते हो, जो कि मैं रेकमेंड नहीं करूँगा। एंड इसको यूज़ करना डेफिनेटली मैं रेकमेंड करूँगा। इसको कई लोगों को मुश्किल होती है इनिशियली यूज़ करने में, तो मैं इसके ऊपर भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि इस टेप डिस्पेंसर को हम कैसे यूज़ करते हैं, क्योंकि मुझे भी दिक्कत आई थी स्टार्टिंग में, तो मैं इसके ऊपर एक वीडियो ज़रूर बनाऊँगा। तो ये प्लेन टेप हो गई। एंड बाकी में हम क्या कर सकते हैं, हम ऐसी टाइप की ब्रांडिंग पैकेजिंग वाली टेप भी ले सकते हैं जो कि बहुत रीज़नेबल पड़ती हैं। इनके थ्री के या सिक्स के पैक आते हैं, या पैक ऑफ ट्वेल्व भी आता है। तो मैंने शॉपक्लूज़ का लिया था, ईबे का लिया था, जो कि अभी आजकल ये कंपनी नहीं चल रही है सेलिंग में, एंड Amazon का लिया था और Flipkart का लिया था। तो अभी क्या है, शॉपक्लूज़ का तो मेरे को जब मैंने शॉपक्लूज़ पे एज अ सेलर रजिस्टर किया था अपने आप को, तो मुझे ये एक वेलकम वेलकम पैक के तौर पे मुझे ये घर पे फ्री में डिलीवर हो गया था शॉपक्लूज़ की तरफ से। तो इसकी चिंता करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है। बस बेसिकली आपको टेप ख़रीदनी है, तो वो आपको ख़रीदनी है Flipkart की, Amazon की एंड ईबे तो है ही नहीं खैर। तो आपकी इन दोनों कंपनीज़ की आपको टेप लेनी है एंड ये एक नॉर्मल प्लेन टेप लेनी है। एंड स्नैपडील में अगर बात करें तो आपको वो packing material ख़रीदना है रेड कलर का, जो उनका ब्रांडिंग का होता है। तो ये बेसिकली टेप्स का सारा सिस्टम है। अगर प्लेन पैकेजिंग में आप कोई ऑर्डर आता है आपको Amazon, ShopClues या फिर Flipkart पे, तो आप इनकी ब्रांडिंग की पैकेजिंग से आप पैक कर दोगे तो वो भी सफिशेंट होगा, आपके पास कोई भी पेनल्टी नहीं लगेगी आपके ऊपर। तुम्हारा अगला packing material में एक चीज़ है जो कि बहुत ज़रूरी है, वो है ये स्ट्रेच रैप रोल। तो ये बहुत ही यूज़फुल होता है। तो होता क्या है कि कभी जब आपका प्रोडक्ट जा रहा होता है रास्ते में, तो जैसे मान लो ये प्रोडक्ट है एंड ये किसी बॉक्स में पैक हो रखा है, तो कोरियर में क्या होता है, चाहे सरफेस कोरियर है या फिर आपकी फ़्लाइट से कोरियर है, तो क्या होता है एक के ऊपर एक बॉक्सेस लगे होते हैं, पैकेजेस लगे होते हैं पार्सल, तो उसमें कई बार इस ये हिलता रहता है बीच में, तो ये स्क्रैच आ जाते हैं इसके एजेस पे और इधर उधर। तो उस केस में हमारा ये बहुत ही यूज़फुल है। तो सपोज़ ये प्रोडक्ट है आपका एंड ये स्ट्रेच रैप रोल है, तो अगर आप इसको सेल, मतलब इसको आपकी अगर इसकी सेल हुई है, ये प्रोडक्ट सेल हुआ है, तो आपको क्या करना है, इसको सिंपली इसको इसमें स्ट्रेच करके इसको रोल कर देना है इस रैप में, बेसिकली इसको रैप कर देना है ऐसे। इससे क्या होगा कि कस्टमर को भी कस्टमर को भी लगेगा कि आपका ये जो प्रोडक्ट है ये देखिए, कस्टमर को भी लगेगा कि आपने एक फ्रेश प्रोडक्ट भेजा है सेलर ने मुझे, एंड रास्ते में स्क्रैच भी नहीं पड़ेंगे इस प्रोडक्ट के ऊपर, एंड आपके रिटर्न के चांसेस भी कम हो जाएंगे, जो कि आपको पता है अगर आपकी रिटर्न आएंगी तो आपका प्रोडक्ट तो ख़राब होगा ही, साथ में आपको पेनल्टी और चार्जेस जो आने जाने के वो देने पड़ सकते हैं। तो ये चीज़ बहुत ही हेल्पफुल होती है, इससे आपका प्रोडक्ट बहुत ही नया दिखेगा। तो ये बहुत ही हेल्पफुल चीज़ है स्ट्रेच रैप रोल, इसका भी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप इसको भी बाय कर सकते हैं। एंड अगला हमारा प्रोडक्ट है ये वाला, जो कि मैंने, ये वेइंग स्केल है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। एंड मैंने ये लिया था Amazon से, इसका नाम है हेल्थ सेंस कंपनी का किचन स्केल। तो ये वेइंग स्केल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये अप टू फाइव के जीज़ तक वे कर लेता है। एंड इसमें क्या, इसमें क्या है, मैं आपको रेकमेंड ये वाला क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि वेइंग स्केल बहुत सारे होते हैं Amazon, Flipkart, इन सब पे आपको मिल जाएंगे, जो कि अप टू टेन के जीज़ भी वे कर सकते हैं, वेट ले सकते हैं। बट उनमें प्रॉब्लम ये होती है, वो एक्यूरेसी की प्रॉब्लम वहाँ आ जाती है एंड वो जल्दी ख़राब भी हो जाते हैं। तो मैं रेकमेंड करूँगा इस प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करने को, जो मैंने बताया आपको हेल्थ सेंस का। तो ये करीब 800-900 के आसपास मुझे पड़ा था Amazon से। एंड ये ऑल्दो फाइव के जीज़ तक नाप सकता है, बट इसमें आपको बहुत सारे मतलब कुछ फीचर्स मिलते हैं जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो पॉज करके। एंड इसके बाद ये बहुत ही पतला सा एंड बहुत ही पोर्टेबल वेइंग स्केल है। तो इसमें होता क्या है, आपको वेइंग स्केल क्यों चाहिए कि कई बार होता है वेट डिस्क्रिपेंसी आ जाती है कि आप कहोगे कि 400 ग्राम का आपका प्रोडक्ट है, बट वो कोरियर कंपनी जो है वो कहती है कि नहीं आपने 550 ग्राम का दिया है। तो आप कम से कम उस टाइम पे आप उनको एक इस पे प्रोडक्ट को रख के, आप फ्लैट सरफेस पे इसको रख के, प्रोडक्ट को इसके ऊपर रख के आप पिक्चर क्लिक कर सकते हो, जिससे यहाँ पर बिल्कुल एक्यूरेट ग्राम लिखा आ जाएगा कि कितने ग्राम का इसका वेट है, जिससे कि आप कोरियर कंपनी आपसे एक्स्ट्रा चार्ज नहीं करेगी, तो आप उस चीज़ में सेफ़ रहोगे। तो ये चीज़ लेनी I would definitely recommend कि आप ये लें। तो बेसिकली यही सब चीज़ें होती हैं जो आपको packing material में चाहिए होती हैं अगर आप नए नए सेलर बने हैं Amazon, Flipkart, स्नैपडील या फिर किसी भी प्लेटफॉर्म पे। एंड अगर आप देखेंगे तो कोई भी आपका प्रोडक्ट है, अगर आपका डेलिकेट प्रोडक्ट है तो I would recommend कि ये ही लीजिए एंड इसके बिना आपका काम नहीं चल सकता। बट अगर चल सकता है तो आप प्रोडक्ट को यहाँ पर सिंपली जो भी है उसके बॉक्स की packing में आता है उसको आपको प्रोडक्ट को डालना है। एंड इससे पहले अगर आप पॉसिबल हो सके तो आप इसको एयर बबल से भी रैप कर सकते हैं, जिससे कि रास्ते में आपका जब डिलीवरी हो रही हो तो ये चीज़ आपका प्रोडक्ट सेफ रहे, इसको कोई डैमेज ना पहुँचे। एंड आप डेफिनेटली ये भी चीज़ यूज़ कर सकते हो जो मैंने आपको बताई है। इन सब प्रोडक्ट्स का लिंक जितना पॉसिबल हो सकेगा मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप से वहाँ से बाय कर सकते हैं इन सब चीज़ों को। तो वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताना भूल गया कि मैंने एक डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर आपको पूरी वीडियो बनाई थी। तो अगर आप ऑनलाइन प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं किसी भी मार्केट प्लेस पे तो वो वीडियो ज़रूर देखना जिसमें मैंने आपको बताया कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं, उनकी फ़ीस कितनी होती है अप्रॉक्सीमेटली। तो मैं यहाँ पर या यहाँ पर आई बटन पे दे दूँगा उसका लिंक, तो आप वो वीडियो पूरी ज़रूर देखना। एंड अगर आप इस, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलना एंड शेयर भी ज़रूर करना।
एंड अगर आपको ई कॉमर्स गाइडेंस इससे रिलेटेड, ई कॉमर्स से रिलेटेड अगर आपको गाइडेंस चाहिए रेगुलरली तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं एंड बेल आइकन को भी दबा सकते हैं। तो thank you so much for watching this video. Take care and good bye.